हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Tayari Karlo में। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे भारतेंदु युगीन के हिंदी आलोचक और उनके आलोचना ग्रंथ की। इससे पहले भी हमने कई सारे आलोचक और उनके आलोचना ग्रंथ देखे थे। तो दोस्तों अगर आपने पिछली वीडियोस नहीं देखी है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएं, PlayList में जाएं, वहां जाकर आप आलोचना, हिंदी साहित्य की आलोचना से संबंधित PlayList देख सकते हैं। इसके अलावा अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें और चैनल के PlayList में जाकर आप हिंदी साहित्य पर आधारित वीडियो देख सकते हैं। भारतेंदु युगीन आलोचना। भारतेंदु को आधुनिक हिंदी आलोचना का जन्मदाता माना जाता है। क्या माना जाता है? आधुनिक हिंदी आलोचना का जन्मदाता। उन्होंने 1883 ईस्वी में नाटक शीर्षक से आलोचनात्मक लेख लिखा। इसी लेख से हिंदी में सैद्धांतिक समीक्षा का श्री गणेश हुआ। भारतेंदु युग में ही बालकृष्ण भट्ट ने लाला श्रीनिवास दास के नाटक संयोगिता स्वयंवर, संयोगिता स्वयंवर की समीक्षा अपने पत्र हिंदी प्रदीप में किया। नीचे भारतेंदु युगीन प्रमुख आलोचकों और उनके आलोचना ग्रंथों की सूची दी गई है। भारतेंदु युगीन आलोचक और उनके आलोचना ग्रंथ, क्रम है, फिर आलोचक हैं और अंत में उनके आलोचना ग्रंथ हैं। तो सबसे पहले आते हैं भारतेंदु जी, इनका आलोचक, आलोचना ग्रंथ है नाटक। फिर है जगन्नाथ प्रसाद, इनका आलोचना ग्रंथ है छंद प्रभाकर। इसके बाद है प्रताप नारायण सिंह, आलोचना ग्रंथ है रस कुम-, कुसुमाकर। शिव सिंह सेंगर, इनका आलोचना ग्रंथ है शिव सिंह सरोज। लल्लू लाल, आलोचना ग्रंथ है लाल चंद्रिका, बिहारी सतसई पर है ये। अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, इनकी आलोचनात्मक कृति है रस कलश। बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन, इनका आलोचनात्मक ग्रंथ है संयोगिता स्वयंवर की समीक्षा। बालकृष्ण भट्ट, इनकी आलोचनात्मक कृति है सच्ची समालोचना। तो दोस्तों यह थे भारतेंदु युगीन आलोचक और उनके आलोचनात्मक ग्रंथ। अगर यह वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, कोई सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में सुझाव करें। अगली वीडियो में मिलते हैं अगले टॉपिक के साथ। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत-बहुत धन्यवाद।